जैपनीश टोसा डोग फैक्ट इन हिंदी वा अल्टिमेट चैनल प्लीज सब्सक्राइब आर चैनल तो मेकर सब्सक्राइब आर चैनल को और हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन दबाना ना भूले हेलो दोस्तो दोल्टिमेट चैनल में आपका स्वागत है मेरा नाम है अदित्या और हमारे मोस्ट पॉपलर डॉग वीड की सीरीज में आज हम बात करेंगे जैपनीश टोसा के बारे में दोस्तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमें क्विस खिलते हैं क्विस्टिन है कि इस वक जो डॉग ब्रीड आप अपनी स्क्रीन में देख रहे हैं उस डॉग ब्रीड का नाम क्या है अगर आप इसका नाम जानते है तो नीचे कॉमेंट करिए और अगर नहीं जानते तो इस वीडियो में आगे हम आपको बताएंगे दोस्तो जैपनीज टोसा का ओरिजिन जापान से है और इनको कई अलग-अलग नामों से भी जाना जाता है जैसे कि टोसा इनू, जैपनीज फाइटिंग डॉग, जैपनीज मेस्टिफ और जैपनीज टोसा कुछ लोगों को टोसा इनू और जैपनीज मैस्टिफ अलग-अलग डॉग बीड लगती है लेकिन ये दोनों एक ही डॉग बीड है बस इनके नाम अलग-अलग है दोस्तो जैपनीज टोसा के बारे में पहले कुछ बाते जान लेते हैं ये डॉग फाइटिंग डॉग है जिनने डॉग फाइट्स में यूज किया जाता है ये आज के टाइम में बहुती रेर डॉग बीड है और बहुती कम डॉग ऐसे हैं जो फैमिलीज के लिए अवेलेबल है यानि नॉर्मल लोगों के लिए अवेलेबल है Japanese Tosa large size की dog breed है और ये बहुती muscular और एकदम strongly built होते है Japanese Tosa की average height 25 inches से लेके 28 inches तर grow कर सकती है और कुछ-कुछ ऐसे भी होते हैं जिनकी height 32 inches तर भी grow कर सकती है बट पहले ये dog breed इतनी large size की नहीं हुआ करती थी Shikoku Inu जिनको इन dogs का ancestor कहा जाता है वो बस 25 kg के हुआ करते थे फिर 19th century के second half में Shikoku Inu को बहुत से large size की European dogs के साथ breed किया गया जैसे old English bulldog, mastiff dogs, saint bernard, great dean, german pointer जैसे dog breeds के साथ Japanese Tosa को breed करने का aim ही ये था कि एक large size का strong और बहुती powerful dog बनाया जा सके दोस्तों इनको dog fights में use किया जाता है जिसकी वज़े से इनकी बहुती bad repetition है लोग इनको बहुती aggressive dog समझते हैं और ये बहुत सी countries में ban भी है और अगर फिर भी आप इनको रखते हैं तो आपको government से कुछ permissions लेने पड़ेंगे इनको रखने के लिए Japanese Tosa Australia, Denmark, Hong Kong, Iceland, New Zealand, Norway, United Kingdom जैसे बहुत से countries में ban है Japanese Tosa का average weight females में 40 से लेके 58 kg तक हो सकता है और males का average weight 54 से लेके 77 kg तक हो सकता है ये dog breed ज़्यादा बांक नहीं करती ये अपने owner के लिए बहुत ही loyal होते हैं और अपने owner के हर command को मानते हैं अगर इन्हें बच्पन से ही training दी जाए तो ये dog बहुत ही obedient हो सकते हैं इनके लिए socialization भी काफी important होता है क्योंकि इनको लोग aggressive dog breed मानते हैं इनको बच्पन से ही socialize करना अच्छा होगा जब ये किसी को नुकसान नहीं पहुचा सकते और उतने aggressive भी नहीं होते इन dogs की average life span 8 चे लेके 11 years तक होती है और इनका later size 6 to 8 puppies का होता है इन dogs का coat short होता है और उसको groom करना भी easy होता है ये dog black, brindle, fawn और red coat color में पाए जाते हैं दोस्तो इस वीडियो के starting में हमने आपसे question पूछा था कि इस वक जो dog breed आप अपनी screen में देख रहे हैं उस dog breed का नाम क्या है जिसका answer है Belgian Malinois Belgian Malinois बहुती intelligent dog होते हैं और इनने बहुत सी countries की army यूज़ करती है ये bomb detection और search and rescue missions जैसे कामों के लिए भी use किया जाते हैं तो दोस्तो ये था आज का आपसोड Japanese Dosa के बारे में और popular dog breed के बारे में जानने के लिए subscribe करें हमारे चानल को like करे, share करे और comment करें इस वीडियो पे